नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं अपने इस वैदिक सभ्यता का आठवां लेक्चर लेके आया हूं और आपको पता है धीमे धीमे वैदिक सभ्यता भी पूरी ख़त्म हो रही है। मैंने काफ़ी डिटेल से आपको सारी बातें बताई हैं, ठीक है। तो अब इसको हम शुरू करते हैं। अब हम जो इधर उत्तर वैदिक काल के अंत में में चल रहे हैं, बस ये अंतिम, इसके बाद एक लेक्चर और होगा इसमें थोड़ा सा धार्मिक बातों को हम समझाएंगे। देखिए लेक्चर मैंने काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव लिए हैं, हर चीज़ समझाने का प्रयास किया है, तो इसीलिए लेक्चर थोड़े से, इसीलिए मैंने पहले कहा था कि जो लेक्चर चल रहा है एक सिक्वेंस में चल रहा है, आप इसको कंटिन्यू देखते रहिए तभी इसको आप समझ पाएंगे, ठीक है। क्योंकि पीपीटी के भरोसे मत बैठिए, पीपीटी में हर बात लिखी गई है, लेकिन मैं मैं जितनी बातें बोल रहा हूँ उतना ध्यान रखिए, पीपीटी में बहुत सी बातें हैं, ठीक है। जो जो मैं समझा रहा हूँ उसको ध्यान रखेंगे और तब पीपीटी को आप देखेंगे। और अब तक लेक्चर काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, अब धीमे धीमे ये अंतिम, इसके बाद एक और आएगा जो कि अंतिम लेक्चर होगा। तो वैदिक सभ्यता के लगभग मैंने सारे खत्म कर, आप, आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम अब हम उत्तर वैदिक काल के जो है हम बात करते हैं, किसके, उत्तर वैदिक काल के हम लोग बात करते हैं अब सो, सोशल लाइफ के बारे में कि उत्तर वैदिक काल में सोशल लाइफ क्या था। देखिए उत्तर वैदिक काल में आप देखोगे तो संयुक्त परिवार की बात थी। किसकी? संयुक्त परिवार। अब संयुक्त परिवार की अगर बात की जाए तो संयुक्त परिवार में क्या क्या चीज़ें आती हैं इसको ध्यान देना होगा। संयुक्त परिवार में देखिए थोड़ा सा आज ये मार्कर काम नहीं कर रहा है, कोई समस्या है। संयुक्त परिवार में क्या क्या चीज़ें थी हम लोग इसको समझेंगे, ठीक है। एक मिनट शायद का मैं कलर चेंज कर लूँ, आप सही हुआ, ठीक है। तो संयुक्त परिवार में जो है आज जैसे ज्वाइंट फैमिली का सिस्टम है, हालांकि अब तो खत्म हो रहा, अब तो न्यूक्लियर फैमिली आ रही है धीमे धीमे, लेकिन ज्वाइंट फैमिली का सिस्टम हमें उत्तर वैदिक काल से दिखाई देता है, ठीक है। ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल दोनों में ज्वाइंट फैमिली सिस्टम था, ध्यान रखेंगे। पिता के पास एक विशेष प्रकार का अधिकार था, पिता के पास अधिकार ज्यादा होते थे, पिता अपने पुत्रों को बेच भी सकता था, ध्यान रखिएगा, और घर से निकाल भी सकता था। जैसे आज आप देखते हैं ना, आज हमारे आज जो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी हो चुका है कि पिता अगर चाहे तो अपनी संपत्ति से पुत्र को बेदखल कर सकता है, यानी पुत्र पिता की संपत्ति में दावा नहीं कर सकता जब तक पिता ना चाहे। तो शायद उस समय यह व्यवस्था थी कि पुत्र अगर चाहे तो पिता को अपने, अरे सॉरी, पिता अगर चाहे तो पुत्र को संपत्ति से बेदखल कर सकता था। हाँ, कहीं कहीं पुत्र को बेचने का उल्लेख मिलता है, ये बहुत विशेष परिस्थितियों में होता था। अभी हम आगे देखेंगे, ये कहीं उल्लेख है, अभी आप सामने आएगा। तो बहुत विशेष परिस्थितियों में पुत्र को बेचने की भी परंपरा थी, ठीक है। तो ज्वाइंट फैमिली थी, पिता को जो है अपने पुत्रों को बेचने का और घर से निकालने का भी अधिकार था। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए जैसे अभी देखें ऐतरेय ब्राह्मण, आप देखेंगे ऐतरेय ब्राह्मण, अब कमेंट बॉक्स में आप जवाब देंगे ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है। आप जवाब देंगे ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है, ठीक है। अब जैसे ऐतरेय ब्राह्मण में एक एग्जाम्पल मिलता है कि अजीगर्त नाम के कोई व्यक्ति थे, ऋषि रहे होंगे, अपने पुत्र शेप को, शुनशेप उनका पुत्र था, को सौ गाय लेकर बलि के निमित्त बेच दिया। मतलब आपको पता है बलि एक प्रकार का कर था। बलि मतलब किसी यहाँ पशु को मारने से नहीं है, बलि एक प्रकार का कर क्या, एक मतलब आपको पता है स्वेच्छा से दिया गया दान था, लेकिन ऋग्वैदिक काल में बलि स्वेच्छा से दिया गया दान था, मगर उत्तर वैदिक काल में यही बलि जो है कर के रूप में कन्वर्ट हो गया, यानी अनिवार्य हो गया। जरा याद कीजिए सारी बातों को, मैंने काफी सब्जेक्टिव बातें बताई हैं और गहराई से बताया है। ऋग्वैदिक काल में बलि व्यवस्था थी। बलि मतलब क्या था? स्वेच्छा से दिया गया दान। लेकिन उत्तर वैदिक काल में कर व्यवस्था आ गई, यानी यही बलि जो है कर व्यवस्था में बदल गया। कर का मतलब है अनिवार्य रूप से आपको देना ही देना है। तो ऐसा एग्जाम्पल मिलता है ऐतरेय ब्राह्मण में कि लगभग एक अजीगर्त ने अपने पुत्र शुनशेप, शुनशेप को सौ गाय लेकर बलि के निमित्त बेच दिया था। मतलब उसने अपने बेटे को बलि कर के बदले, मतलब अपने बेटे को सौ गाय लेकर के अपने बेटे को एक कर के रूप में सौंप दिया था, यानी बलि के निमित्त बेच दिया था, ठीक है। तो अब देखिए कहीं कहीं मिलता है, लेकिन तो ऐसे निर्णय विशेष परिस्थितियों में, मतलब ऐसे डिसीजन विशेष परिस्थितियों में ही दे, देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि ये बहुत मतलब सामान्य घटना है, ये अपवाद है। हाँ, लेकिन यह है कि पिता को अधिकार मिलता है कि अपने पुत्र को बेच भी सकता है। जैसे हम देख रहे हैं कि गाय के बदले अपने पुत्र को दे दिया, ठीक है, लेकिन ये कोई सामान्य घटना नहीं, एक तरह से अपवाद भी है। हाँ हाँ, क्योंकि उस समय भी संबंध क्या थे, मृदुतापूर्ण यानी फ्रेंडली थे, मतलब फैमिली वाज जेंटल। ऐसा नहीं था कि परिवार के अंदर कोई इस तरह की बातें बहुत मतलब सामान्य घटना हो, असामान्य घटना है, लेकिन परिवार के आपसी संबंध अच्छे हुआ करते थे, ठीक है। अब देखिए, हाँ, या इस पूरे पीपीटी में ध्यान रखिएगा कि आपको मैंने बताया था कि जहां ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था कर्म प्रधान थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में ये आकर के ये वर्ण व्यवस्था जन्म प्रधान हो गई, वर्ण के बीच में भेदभाव बढ़ता गया, है ना, धार्मिक रीति रिवाज कठोर हो गए, ठीक है, और जातियों का उदय होने लगा, ठीक है, जैसे रथकार, चर्मकार, स्वर्णकार, लौहकार, समझे ना, उत्तर वैदिक काल की घटना है। ऋग्वैदिक काल में आपको ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र दिखेंगे, लेकिन उत्तर वैदिक काल में आप देखोगे यही वर्ण व्यवस्था क्रम प्रधान से जन्म प्रधान हो गई, वंशानुगत हो गई।
अब ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र कर्म के आधार पर नहीं, जन्म के आधार पर तय होते थे और कई जातियां बनने लगी, जैसे रथकार, रथ वाले, चम, चमड़कार जो चमड़े के काम करते थे, स्वर्णकार जो सोने के काम करते थे, लौहकार जो लोहे के काम करते थे। इस तरह से जैसे आज हम लोग कहते हैं लोहार, कुम्हार, तमाम जाति, तो इस तरह से ये जन्म हुआ, यानी वर्ण व्यवस्था का रूप बदला और कई जातियों का उदय होने लगा। ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। Due to the gradual increase in caste discrimination, various religious categories became rigid and started transforming into caste. कि मतलब due to gradual increase in caste discrimination, जातिगत मतलब जातिगत भेदभाव की वजह से कई सारे कैटेगरी बन गई, यानी जातियों की कई कैटेगरी बन गई, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये उनके जातियों की कई कैटेगरी उनके व्यवसाय के आधार पर जातियों की कैटेगरी बन गई। और आप जानते हैं वर्ण व्यवस्था कर्म प्रधान से होकर के जन्म प्रधान हो गई, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये एक इस ऋग ऋग्वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल में ये परिवर्तन आपको दिख रहा है कि वर्ण व्यवस्था कर्म प्रधान से जन्म प्रधान, और जन्म प्रधान हो गई, साथ में कई जातियां बन गई। फिर आप देखते हैं कि अब ये जो आप देख रहे हैं शतपथ ब्राह्मण में, ये आपको इसको जानने की जरूरत नहीं है, ये एडिशनल नॉलेज है, ठीक है, इसका संबंध आपके एग्जाम से नहीं, मैं पहले बोल दे रहा हूँ। ये था, ये चूंकि दिया चार वर्णों के लिए अंत्येष्टि की बात है, ये किसी इसका संबंध किसी एग्जाम से नहीं है, ये बहुत ज़्यादा मतलब डिस्क्रिप्शन है, तो इसको आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि इतना डीप में आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा कि जो है अंत्येष्टि के लिए चार वर्णों के लिए संबोधन क्या क्या मिलते हैं, तो इसको जानने की जरूरत नहीं है, ये कभी पूछा नहीं जाए किसी एग्जाम में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, हाँ, यहां पर ध्यान रखेंगे, आपने सुना होगा उपनयन संस्कार, ये होता है सब में, ठीक है। उपनयन संस्कार उस समय ब्राह्मणों के लिए भी था, क्षत्रियों के लिए था, वैश्य के लिए था, जबकि शूद्र में इसका संस्कार का प्रचलन नहीं था। यानी उपनयन संस्कार जो था वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य के लिए, जैसे आजकल उपनयन संस्कार ब्राह्मणों में भी होते हैं ज़्यादातर, लेकिन उस समय ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र सबके, सॉरी सॉरी शूद्र नहीं, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के लिए उपनयन संस्कार था, लेकिन शूद्रों के लिए उपनयन संस्कार उत्तर वैदिक काल में नहीं है, ठीक है। हालांकि वैदिक काल में भी नहीं था, तो आप ध्यान रखेंगे उत्तर वैदिक काल में उपनयन संस्कार ब्राह्मण, क्षत्रिय एवं वैश्य के लिए था, जबकि शूद्र के लिए उपनयन संस्कार नहीं था। फिर आप देखेंगे ऋग्वैदिक काल की स्थिति। अब देखिए, मैंने समझाया था कि उत्तर वैदिक काल वो समय है जिसमें समाज में बहुत बड़ा परिवर्तन जो है आता है। ये कैसा परिवर्तन है? ये कैसा परिवर्तन है जो समाज को धीमे धीमे पतन की ओर ले जा रहा है। तभी तो कर्मकांड जटिल हो जाएंगे, महिलाओं की स्थिति बुरी हो जाएगी।
वर्ण व्यवस्था कर्म प्रधान हो जाएगा, कई जातियों का उदय हो जाएगा। तो अब जैसे देखिए, ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आई। In comparison to Rigvedic period, sorry Rigvedic काल की तुलना में ऋग उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आई, यानी उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति बिगड़ गई। In comparison to Rigvedic period the status of women deteriorated in this period, ध्यान रखेंगे, यानी कि उनकी महिलाओं की स्थिति खराब हो गई। पुत्र के जन्म की कामना की जाती थी, किंतु पुत्रियों का जन्म अभिशाप माना जाता था, जो आज के समय भी कहीं ना कहीं दिखता था। अब तो फिलहाल कम है, लेकिन अभी भी ये व्यवस्था हमारे समाज में है कि लड़कियों का पैदा होना बोझ मान लिया जाता है। तो ऋग्वैदिक काल में नहीं था, उत्तर वैदिक काल में दिखा कि क्या the birth of son was desired but the birth of daughter was considered a curse. The birth of son was desired but the birth of daughter was considered as a curse. कि पुत्र के जन्म की लोग आकांक्षा रखते थे, लेकिन लड़कियों का जन्म होना अभिशाप माना जाने लगा। ठीक है, ऐतरेय ब्राह्मण में पुत्र को परिवार का रक्षक एवं पुत्रियों को दुख का कारण बताया गया है। देखिए क्या लिखा जा रहा है। In Aitareya Brahmana, Aitareya Brahmana sons have been described as the protector of the family but daughter as the cause of sorrow. मतलब देखिए महिलाओं की स्थिति आप पता लगा सकते हैं कि उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की स्थिति कितनी बुरी हो गई कि पुत्रियों के जन्म को अभिशाप माना गया और पुत्र के जन्म को वरदान। और बुरा हालत देखिए क्या कि पुत्रियों को दुख का कारण बताया कि मतलब क्या, daughter as the cause of sorrow, कि पुत्रियों को दुख मान लिया गया। तो ये दिखाता है कि अब धीमे धीमे समाज में पतन शुरू हो रहा है और यहीं से समाज में कई प्रकार के संघर्ष। पहले ऋग्वैदिक काल का संघर्ष कबीले में था, पशुओं के लिए था, अब यहाँ कई प्रकार के संघर्ष जन्म लेंगे। जातिगत संघर्ष, वर्ण व्यवस्था में संघर्ष, पिता बेटा और बेटी के लिए आपस में विवाद, सब भेदभाव आपको दिखेगा। तो यानी भेदभाव, समाज का पतन, ये उत्तर वैदिक काल से ही शुरू हुआ। अब आप देखिए मैत्रायणी, अब देखिए स्त्रियों की स्थिति और समझ समझिए कि एक मैत्रायणी संहिता है, मैत्रायणी संहिता है, और संहिता मैं बता चुका हूं क्या है पहले ही। मैत्रायणी संहिता में स्त्रियों को मदिरा यानी मदिरा की श्रेणी में रखा गया, ये ध्यान रखिए, इसको तो पढ़ने की जरूरत नहीं है। स्त्रियों को मदिरा की श्रेणी में रखा गया, यानी women have been placed in the category of gambling. दूत मतलब होता है जुआ, समझे, इसको आप जुआ भी कह सकते हैं, जुआ और मदिरा। सोचिए कितना बुरा हस महिलाओं को किस तरह से कितने मतलब निचले स्तर पे जा रहा है ये समाज उत्तर वैदिक काल का, कि महिलाओं को क्या गैम्बलिंग और अल्कोहल की कैटेगरी में लाया गया कि महिलाएं क्या हैं, दूत मतलब गैम्बलिंग और अल्कोहल मतलब मदिरा, कि महिलाओं को मदिरा और जुए की कैटेगरी में लाया गया। यानी कि in Maitrayani Samhita women have been placed in the category of gambling and alcohol.
माने पुत्रियों को अभिशाप माना जा रहा है, पुत्रियों को श्राप माना जा रहा है, पुत्रियों को दुख माना जा रहा है और महिलाओं को मदिरा और जुए से कंपेयर कर रहे हैं। In Atharvaveda the birth of girls have been condemned. अब वही है, अथर्ववेद में जो है कन्याओं के जन्म की निंदा की गई है, वही बताया, ठीक है। अब देखिए एक बृहदारण्यक उपनिषद, आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि बृहदारण्यक उपनिषद किसका भाग है, बृहदारण्यक उपनिषद किस वेद का भाग है या किस वेद का उपनिषद है, आप बताएंगे। उसमें क्या लिखा है? उसमें प्रसिद्ध ऋषि थे याज्ञ याज्ञवल्क्य और गार्गी। गार्गी पता है ना, जो एक प्रकार की वो विदुषी महिला थी। याज्ञवल्क्य और गार्गी के संवाद का उल्लेख मिलता है, जिसमें एक वाद विवाद के द्वारा याज्ञ याज्ञवल्क्य ने गार्गी से कहा है कि अधिक बहस ना करो अन्यथा तुम्हारा सिर तोड़ दिया जाएगा, है ना। यानी कि यहां पर याज्ञवल्क्य गार्गी को कह रहे हैं कि ज्यादा मत बोलो वरना तुम्हारा सिर तोड़ दिया जाएगा। मतलब मैं इस सब के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहा हूं कि जो ऋग्वैदिक काल में आपने नहीं देखा, उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की स्थिति का क्या हाल हो रहा है। उन्हें जुए से कंपेयर किया जा रहा है, उन्हें मदिरा से कंपेयर किया जा रहा है, उन्हें श्राप माना जा रहा है, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि अब देखिए, जैसे आपने ऋग्वैदिक काल में महिलाएं राजनीति में भाग लेती थी, सभा और समिति में होती थी महिलाएं, है ना, बड़ी अच्छी महिलाओं की स्थिति। लेकिन उत्तर वैदिक काल में क्या है, महिलाएं धार्मिक उत्सव में भाग ले सकती थी, किंतु उन्हें राजनैतिक तथा धन संबंधी अधिकार नहीं प्राप्त थे। आप सोचिए, हमारे संविधान में आर्टिकल 44 जो कहता है समान आचार संहिता, याद है ना, समान आचार संहिता, ये जो समान आचार संहिता है ये किस बात की बात करता है? ये जो समान आचार संहिता है, ठीक है, समान आचार संहिता है, ये कहता है कि स्त्री पुरुष आदि को सभी को बराबर अधिकार मिले, लेकिन ये बहुत बाद में हमारे संविधान में शामिल किया गया। आप समझिए, पिता के संपत्ति में पुत्रियों का अधिकार नहीं था, ये परंपरा बन गई, ये परंपरा यहीं से बन गई। लेकिन अब जाके बाद में जब सरकार ने जब न्यायालय और सरकार, न्यायालय द्वारा कई ऐसे फैसले आए जिसमें सरकार भी सहमत हुई, बहुत से राज्य में अब पिता और पुत्री को, पिता अगर चाहे तो अपनी संपत्ति बेटे या बेटे किसी को दे सकता है। अब बेटियों को भी संपत्ति का उत्तराधिकारी माना जाता है। लेकिन आप देखेंगे कि उत्तर वैदिक काल में ये व्यवस्था नहीं थी और ये हमारे भारत में बहुत लंबे समय तक चली। वो तो न्यायालय और सरकार द्वारा समय समय पर बदलाव किए गए समान आचार संहिता को ध्यान में रख करके, वरना ये एक परंपरा बन गई थी कि पुत्रियों को पिता के संपत्ति में अधिकार था ही नहीं। आप समझिए, देखिए, महिलाओं को धार्मिक उत्सव में भाग लेने का अधिकार था, लेकिन राजनैतिक और धन संबंधी अधिकार प्राप्त नहीं थे।
स्त्रियों का सभा और विधत में भाग लेना और उपनयन संस्कार भी बंद हो गया। आपने पढ़ा था ऋग्वैदिक एज में शायद स्त्रियों के लिए भी उपनयन संस्कार की बात कहीं कहीं लिखी, कहीं कहीं, लेकिन यहाँ क्या, और वहां पर स्त्रियां सभा और समिति में भाग लेती थीं। लेकिन आप ये देख रहे हैं कि ऋग्वैदिक उत्तर वैदिक काल में महिलाओं पर कितने प्रतिबंध लग गए कि अब वो धार्मिक उत्सव में भाग ले सकती हैं, लेकिन सभा और विदथ में वो भाग नहीं ले सकती, और उनका उपनयन संस्कार भी रोक दिया गया। तो इस तरह से देखा जाए महिलाओं की कैटेगरी को पुरुषों से बहुत नीचे खड़ा कर दिया गया, यानी महिलाओं को की स्थिति को पुरुषों से हमेशा नीचे माना गया। तो इसीलिए उत्तर वैदिक काल का जो समाज है वो धीमे धीमे पतन की तरफ जा रहा है। ठीक है, इसको ध्यान में आप रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, लेकिन माना जाता है कि सूत्र काल की अपेक्षा, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, स्त्रियों की दशा बहुत अच्छी थी। आप सोचिए, इसको अच्छा माना जा रहा है। सूत्र काल की तुलना जब हम उत्तर वैदिक काल से करते हैं तो कहते हैं भैया सूत्र काल की तुलना में उत्तर वैदिक काल में ऋषियों, स्त्रियों की दशा अच्छी थी। ये अच्छी दशा कह रहे हैं कंपेयर करके। इसका मतलब तो ये हुआ कि सूत्र काल में स्थितियों की दशा और बुरी हुई होगी। ओके सर, सूत्र काल क्या है? सूत्र काल ध्यान रखना, लगभग ये 600 बीसी से 600 बीसी से 200 बीसी तक का समय, कहीं कहीं आपको 700 भी दिखेगा, है ना। तो 600 बीसी से 200 बीसी तक का समय सूत्रकाल माना जाता है, जिसमें धार्मिक कर्मकांड बहुत ज्यादा हो गए, महिलाओं की स्थिति और बुरी हो गई। यानी आपको लग रहा है ये बुरा है, इससे भी बुरा समय आया महिलाओं के लिए 600 बीसी से 200 बीसी के बीच में। यानी सोचिए क्या कह रहा है कि फिर भी इस काल में सूत्रकाल की अपेक्षा स्त्रियों की दशा बहुत अच्छी थी। Nevertheless in this period the condition of women was much better than the Sutra period. सोचिए इसका मतलब यह हुआ कि the condition of women was much better than Sutra period. मतलब सूत्र काल क्या है, 600 से 200 बीसी। तभी तो आप देखेंगे उसी 600 से 200 बीसी के बीच में बुद्ध, महावीर जैसे धार्मिक महापुरुषों का जन्म हुआ, जिन्होंने उस पतित समाज को सुधारने का प्रयास किया। आप ये समझिए जैन धर्म, बौद्ध धर्म क्यों सामने आए, क्यों इतना फेमस हुए? क्योंकि जब समाज एकदम चरम पतन की सीमा पे चला गया, तब कर्मकांड, महिलाओं की स्थिति जब बुरी से बुरी हो गई, कर्मकांड का बोलबाला हो गया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के बीच भेदभाव बढ़ा, शूद्रों को रोका गया मंदिर जाने से, तमाम ऐसे उदाहरण मिलेंगे आपको। तब एक दो धर्म का उदय हुआ, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। इसीलिए उस समय के प्रताड़ित लोग इस धर्म की तरफ भागे कि इस धर्म में उन्हें संरक्षण मिला, समान अधिकार मिले। ठीक है, तो मतलब अभी उत्तर वैदिक काल के बाद जो सूत्र काल है, मैं पढ़ाऊंगा सूत्र काल भी, 600 से 200 बीसी का समय, वो और बुरा है। ठीक है, चलिए अब कभी कभी पूछा जाता है कि उत्तर वैदिक काल की विदुषी महिला, आपको पता है ऋग्वैदिक काल की बहुत सारी विदुषी महिलाएं थी, मैंने आपको बता दिया है। ऋग्वैदिक काल में बहुत सारी विदुषी महिलाएं थी, लोपामुद्रा, अपाला घोषा। उसी तरह उत्तर वैदिक काल में भी थोड़ी बहुत विदुषी महिलाएं मिलती हैं, इसीलिए बोलते हैं कि उत्तर वैदिक काल थोड़ा सा सूत्र काल से अच्छा है, मतलब कहीं कहीं महिलाएं आपको दिखेंगी अच्छे कंडीशन में, यानी अभी और बुरी स्थिति होने वाली है। हाँ, तो जैसे आपने ऋग्वैदिक काल किया तो लोपामुद्रा, अपाला घोषा, अपाला घोषा है ना, लोपामुद्रा, अपाला घोषा जो मैंने बताया था, ये सब ऋग्वैदिक काल की विदुषी महिला यानी महिला ऋषि थी, ठीक है। उसी प्रकार उत्तर वैदिक काल में भी कुछ महिला ऋषि हैं, जैसे आज देखो गार्गी, गार्गी, वेदवती, काशकृत्सनी, सुभला, कात्यायनी, मैत्री। ध्यान रखेंगे, कंपेयर पूछ सकता है, कंफ्यूजन कर सकता है कि कौन सी महिला ऋषि उत्तर वैदिक काल की है, कौन सी महिला ऋषि ऋग्वैदिक काल की है। तो ध्यान रखिए, गार्गी, वेदवती, काशकृत्सनी, सुभला, कात्यायनी, मैत्री, ये सब उत्तर वैदिक काल की महिला ऋषि हैं। तो आपसे मैं पूछता हूं, लोपामुद्रा, अपाला, घोषा के अलावा और कौन कौन सी ऋग्वैदिक काल की महिला ऋषि हैं? ये तो उत्तर वैदिक काल के आपके सामने है, तो भैया ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अक्सर महिला ऋषियों के नाम में कंफ्यूज करते हैं, कौन सा उत्तर वैदिक काल की, कौन सा ऋग्वैदिक काल की, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब थोड़ा सा उत्तर वैदिक काल में यज्ञ शुरू हुए। कौन कौन से यज्ञ हैं? राजसूय यज्ञ। इस यज्ञ का संबंध किससे था? राज्याभिषेक से। बाकी कहानी आप पढ़ लीजिएगा, जो मेन है मैं वही बता रहा हूं। राजसूय यज्ञ का उद्देश्य किससे? राज्याभिषेक से। राज्याभिषेक मतलब कोरोनेशन, यानी जब राजा का राज्याभिषेक होता था तो उस समय राजसूय यज्ञ होते थे। बाकी कहानी आप पढ़ लीजिएगा, जो मेन है मैं वो बता दे रहा हूं, ठीक है। वाजपेय यज्ञ क्या था? वाजपेय यज्ञ का उद्देश्य था राजा की शारीरिक और आत्मिक शक्ति में वृद्धि करना और उसे नवयौवन प्राप्त करना, यानी जब राजा के शक्ति को बढ़ाने के लिए जो यज्ञ करते थे उसे वाजपेय यज्ञ बोलते थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसमें राजा को श्रेष्ठ दिखाते थे, प्रार्थना करते थे कि यज्ञ के माध्यम से राजा के अंदर शक्ति और ऊर्जा का आवाहन करते थे, यही वाजपेय यज्ञ है, ठीक है। फिर आप देखेंगे अश्वमेध यज्ञ बड़ा फेमस था, राजा की सत्ता को बढ़ाने के लिए, यानी कि the to show the supremacy of king. इसमें होता क्या था कि इस यज्ञ में एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र छोड़ दिया जाता था। यदि किसी अन्य राजा द्वारा इस घोड़े को रोका जाता था तो उसे यज्ञ से यज्ञ संबंध राजा से युद्ध करना होता था। मतलब एक प्रकार से कह सकते हो कि अश्वमेध यज्ञ राजा द्वारा अपनी सीमा का विस्तार करने के लिए होता था, यानी राजा यज्ञ करके घोड़े को छोड़ देता था, वो घोड़ा जहां जहां जाता था वो क्षेत्र राजा का हो जाता था, और अगर कोई उस घोड़े को रोकता था तो उसे जिस राजा ने यज्ञ करके घोड़े को छोड़ा उससे युद्ध करना पड़ता था। तो वाजपेय यज्ञ, राजसूय यज्ञ और अश्वमेध यज्ञ, ये तीन यज्ञ बड़े इंपॉर्टेंट है। वाजपेय यज्ञ क्या है?
राज रा, ये राजसूय यज्ञ क्या है और अश्वमेध, इन तीनों में अंतर ध्यान रखिएगा। राजसूय यज्ञ राज्याभिषेक, वाजपेय यज्ञ राजा के मतलब शक्ति को बढ़ाने के लिए और ये साम्राज्य को बढ़ाने के लिए। बाकी और भी यज्ञ आपको दिखेंगे। पुरुष मेघ यज्ञ, इस यज्ञ में सोम का अत्यंत घृणित एवं निंदनीय स्वरूप दिखाया था। यह यज्ञ पांच दिनों तक चलता था। इसमें ग्यारह या पच्चीस यूप निर्मित किए जाते थे। इसका उल्लेख शतपथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण, मतलब इसमें एक तरह से सोम यानी कि सोम है, सोम देवता, यह यज्ञ सोम देवता को समर्पित था, इसको ध्यान रखेंगे, जिसको कि थोड़ा घृणित माना गया है। फिर आप देखेंगे अग्नि, अग्निष्टोम यज्ञ या ज्योतिष्टोम यज्ञ, यह यज्ञ इसमें ग्यारह पशुओं की बलि दी जाती थी तथा बारह शास्त्रों का इस यज्ञ में इस, इस यज्ञ में भी सोमरस का पान करते थे, ठीक है। सोम यज्ञ के अंतर्गत उल्लेख सात प्रकार के प्रकृति याग होने का यह यज्ञ अति महत्वपूर्ण था। अब इसको बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, खाली ध्यान रखेंगे इसमें भी जो है, इसमें एक प्रकार से ग्यारह पशुओं की बलि दी जाती थी। ये सब, ये सब आने वाले, ये सब आगे के कर्मकांड को बिगाड़ने वाले यज्ञ हैं। तीन ही यज्ञ महत्वपूर्ण, राजसूय यज्ञ, वाजपेय यज्ञ और क्या अश्वमेघ यज्ञ, ये तीन इंपॉर्टेंट। बाकी इनके बारे में आप देख सकते हैं पीपीटी में जो दिया हुआ है। सौत्रामणीय, ठीक है, यह इंद्र को समर्पित पशु यज्ञ है। या समझिए, मैंने कहा ना बाकी के सब यज्ञ बलि वाले हो गए, जिसमें मतलब अनावश्यक कर्मकांड को बढ़ावा मिला। सौत्रामणि यज्ञ, इसमें जो है इंद्र को खुश करने के लिए पशुओं की बलि दी जाती थी, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो आपको तीन ही यज्ञ इंपॉर्टेंट है, अश्वमेघ यज्ञ, वाजपेय यज्ञ और उसके बाद जो है क्या है, राजसूय यज्ञ। तो इस प्रकार से मैंने आपको यह समझाया है, ठीक है। अब यहां पर मैं आपसे कुछ जो है कुछ क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे कि ऋग्वेद, मैं बोल रहा हूं, मैं कमेंट बॉक्स में वेट करूंगा, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद, और क्या यजुर्वेद, इन सारे वेदों में, ये सारे वेदों के मंत्रों का उच्चारण करने वाले को क्या बोलते थे? ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले को क्या बोलते थे? सामवेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले को क्या बोलते थे? अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले को क्या बोलते थे? यजुर्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले को क्या बोलते थे? आप मुझे बताएंगे, ठीक है। मैं वेट करूंगा कमेंट बॉक्स में।
हाँ, एक चीज और बता दूं कि आज का जो लेक्चर था मैंने आपको उत्तर वैदिक काल के सामाजिक व्यवस्था के बारे में बताया, जिसमें महिलाओं की स्थिति समझाई और कुछ खास प्रकार के यज्ञ बताए। अगला जो लेक्चर है नौवां लेक्चर होगा, वो लास्ट लेक्चर होगा, यानी अगला लेक्चर उत्तर वैदिक काल का लास्ट लेक्चर है और उसके बाद उत्तर वैदिक काल खत्म। यानी मैंने पूरा सिंधु सभ्यता पढ़ाया, पूरा उत्तर वैदिक काल पढ़ाया, यानी एक लेक्चर है जो अगला लास्ट होगा। अब इसके बाद हम आएंगे, थोड़ा सा सूत्र काल समझाऊंगा। सूत्र काल के बाद हम लोग सीधे आएंगे किस पे, महाजनपद काल, फिर बौद्ध धर्म, जैन धर्म पढ़ेंगे। तो मैंने कहा ना, ये मेरा Ancient History का लेक्चर चल रहा है, आप इसको देखिए और गंभीरतापूर्वक धैर्य के साथ देखिए। मैंने कहा ना, किसी भी बड़े काम में बहुत धैर्य की जरूरत होती है, एक दिन में आप नहीं समझ पाएंगे। और जल्दी ही हम पीवाईक्यू सीरीज शुरू करने वाले हैं, तो आपको उसकी खबर मिल जाएगी। थोड़ा समय का अभाव, इस वजह से मैं जो है काफ़ी धीमे धीमे लेक्चर ला रहा हूँ, लेकिन मैंने जो वादा किया पूरा कर रहा हूँ, जो शुरू किया उसको बिना खत्म किए छोड़ूंगा नहीं, ठीक है। फिर मिलते हैं नई ऊर्जा के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय सियाराम, जय हनुमान, जय भीम। धन्यवाद।